यूपी में हो रहे स्कूल बसों में हात्सों को लेकर जिले के सभी स्कूल खुलने के बाद बच्चों की स्थुरच्छा को लेकर परिवहन विभाग सक्त हो चुका है अन्फिट वहन के विरुद्ध सक्त कारवाई होने की बात बताई जा रही है दरसल लखीमपुर्खीरी जिले में सभी स्कूल लगपकुरी तरह खुल चुके हैं जहां चात्र चात्राओं और बच्चों की घर से स्कूल ले जाने और स्कूल से वापस घर छोड़ने के लिए स्कूल वाहनों पर अब परिवहन विभाग की पैणी नजर है जहां आधाई लखीमपुर्खीरी परिवहन विभाग में तैेनाद ऐर टीओ आलो कुमार सिंघ ने कहा परिवहन विभाग द्वारा जिले के सभी स्कूल के संचालकों और वाहन स्वामियों को निर्देश दिये जा चुके हैं जल से जल से स्कूल में संचालित होने वाले अन्फिट वाहनों की फिटने सवस्चकर वाले मानक के अनुसार वाहनों का संचालन ही करें बच्चों के सुरच्चा के लिए परिवहन विभाग करा बताएगे मानखों में, स्कूल में संचालित वहनों में किसी तरह की कोई भी खराबी ना हो, वहन की खिड़कियों से बाहर बच्चे न जहांके इसके लिए सुरच्चा के मद्देनजर खिड़की पर एंगल लगे हो वहन के अंदर कैमरा लगा हो ताकि स्कुल जाने वले चातर चात्राओं और बच्चों के विवावक अपने मोबायल से वहन में लगे कैमरे को कन्य करके वहन में बेटे चातर चात्राओं और बच्चों को देख सकें रिडियम रिफ्लेक्टर, जीपियस, इत्यादिस सभी आवश्यक प्रबंद वहन के साथ किये जाना अनिवार है देखिए स्कूल वैन चालक का इस विशया पर क्या कहना है क्या नाम है भी आपका शैलें सिंग आई ये जो गाड़ी है इसकूल वैन वह आप उसके मालिक है निर्देश दिये गए थे आर्टियो की तरफ से कि जो गाड़ी हो वो मानक के अनुसार होनी चीए ताकि किसी तरह से कोई हासे में बच्चे शिकार ना हो सके आपकी गाड़ी में क्या क्या खासियत है अच्छा ये जो कैमरा लगा रखा है कैमरे के भी आदेश थे कैमरे का क्या मतलब आप देख सकते हो या और भी गार्जेंस भी देख सकते है अपने की बच्चे सुरक्षित अच्छा ये कैमरा मूविंग भी है पूरा मूव कर सकता है और ये जो इधर साइड में जो खड़की के साइड में लगा रखी है वो टाकि बच्चे हाथ ना निकाल सके बच्चे किसी तरह कोई आसा ना हो सके ठीक है कितनी गाड़ियां जलती है आपके दोनों गाड़ियां ऐसे हैं पूरे मानक में रेडियम रिफ्लेक्टर लगे हुए हैं कम्प्लीट है ना बच्चे सुरक्षित बच्चे सुरक्षित बच्चे सुरक्षित